चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम शुरू करते हैं वर्ग वर्गमूल का प्रयास कीजिए चैप्टर। आज की इस वीडियो में आप वर्ग वर्गमूल का शॉर्ट ट्रिक देखेंगे और उसका जो प्रयास कीजिए चैप्टर है उन सभी चैप्टरों को हम पढ़ेंगे, यानी उन जितनी सवालें हैं उन सभी सवालों को इस वीडियो में हम देखेंगे। इसके पहले मैंने दो वीडियो इसका बना दिया है, अगर आप नहीं देखें तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं पहले सवाल। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि आपको ऐसी वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सवाल नंबर पहली देखते हैं। कह रहा है कि रूट एक सौ छिहत्तर root one seven six plus root two four zero one का मान बताइए। देखिए इतने का मान बता रहा है कि रूट एक सौ छिहत्तर प्लस रूट का दो हज़ार चार सौ एक का मान क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर इस अंदर वाला जो रूट लिखा है, रूट के अंदर जो रूट है, इसका वर्गमूल निकालेंगे। तो इसका वर्गमूल क्या होता है, उनचास होगा, ठीक है। हम निकाल चुके हैं, इसके पहले वीडियो में आपको बताए भी हैं, ठीक है। तो इसका वर्गमूल क्या होगा, 49 होगा। तो यहाँ पर हम 49 लिखेंगे। अब नौ में छः जोड़ेंगे पंद्रह हो जाएगा, सात में चार जोड़ेंगे ग्यारह, हासिल एक बारह, एक में एक दो जोड़ेंगे दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस किसका वर्गमूल है, पंद्रह का, यानी आपका पहला विकल्प सही है, ठीक है। सेम पंद्रह नंबर सवाल यही सवाल दी गई है, इसमें कि पंद्रह नंबर सवाल यही है, ठीक है। तो पंद्रह भी नहीं बताया जाएगा। सवाल नंबर दूसरी देखते हैं। कह रहा है कि root zero point zero eight one multiply zero point four eight four पूरे बटा जीरो पॉइंट जीरो जीरो छः चार मल्टीप्लाई सिक्स पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो देखिए ये सवाल इंपॉर्टेंट है, इसको लगाने के लिए सबसे पहले इसका हम डेसिमल हटाएंगे, पॉइंट। तो यहाँ पर ऊपर देखिए तीन अंक के बाद पॉइंट, ठीक है, और ऊपर यहाँ पर भी तीन अंक के बाद पॉइंट, मतलब इस संख्या में तीन अंक के बाद, इस संख्या में तीन अंक के बाद, तो तीन तीन कितना हुआ, छः अंक हुआ, टोटल छः हुआ। और नीचे देखिए दो दो चार, यानी चार अंक के बाद इसमें और दो अंक के बाद इसमें, तो चार दो छः हुआ। दोनों में अंक जब समान हो तो इसका पॉइंट हट जाता है। तो यहाँ पर जब पॉइंट हट जाएगा तो ये ऐसे लिखा गया, जीरो कोई मतलब नहीं, इक्यासी गुणे चार सौ चौरासी बटे यहाँ चौंसठ, जीरो को आगे कोई मतलब नहीं, इंटू छः सौ पच्चीस। यहाँ पर छः अंक के बाद पॉइंट, यहाँ पर छः अंक के बाद, पूरा अपने आप खत्म हो गया। अगर ऊपर नीचे दोनों पॉइंट बराबर है तो अपने आप खत्म हो जाएगा, ठीक है, कट जाता है। अब इक्यासी का वर्गमूल क्या होता है, नौ, और चार सौ चौरासी का वर्गमूल बाईस, और चौंसठ का वर्गमूल आठ होता है, छः सौ पच्चीस का वर्गमूल पच्चीस होता है। ये सब निकालना हमने सिखा दिया। अब इसको हम काटेंगे, देखिए कैसे काटेंगे, दो चौक आठ, दो इकन्नम, दो इकन्नम, ठीक है, दो इकन्नम दो, दो इकन्नम दो। अब यहाँ पर इसका हम गुणा करेंगे ग्यारह निन्यानवे, और इसका गुणा करेंगे पच्चीस चौका सौ। अब देखिए यहाँ पर सौ कब आया, जब यहाँ पर दो अंक के बाद पॉइंट रहा होगा, यानी जीरो पॉइंट नाइन नाइन, यही आपका उत्तर है, यानी आपका चौथा विकल्प सही है, ठीक है। चलिए सवाल नंबर तीसरी देखते हैं। कह रहा है वह छोटी से छोटी संख्या बताइए।
दे। ठीक है, सवाल नंबर तीसरी देखते हैं, कह रहा है वह छोटी से छोटी संख्या बताइए जिससे 1260 को भाग देने पर एक पूर्ण वर्ग बन जाए। देखिए कह रहा है छोटी से छोटी संख्या बताना और 1260 में भाग देने पर पूर्ण वर्ग बन जाए। इस टाइप की मैंने कई सवाल बता दिया है, चलिए इसको भी देख लेते हैं। देखिए इसका हम पहले खंड करेंगे, दो छंग बारह, दो तीन छः, दो जीरो जीरो, दो तीन छः, दो का नम दो, दो पंचे दस, तीन का नम तीन, तीन जीरो जीरो, तीन पचे पंद्रह, फिर तीन त्रिक का नौ, तीन पचे पंद्रह, पाँच सते पैंतीस, सात के नम सात, वर्ग बन जाए, पूर्ण वर्ग बन जाए। तो यहाँ पर पूर्ण वर्ग के लिए हमको जोड़ा बनाना पड़ेगा, जोड़ा बना लिए। अब यहाँ पर देखिए एक पाँच और एक सात दोनों का जोड़ा नहीं बना है, तो इसका जोड़ा बनाने के लिए अगर हम एक पाँच और एक सात से गुणा कर दे तो ये दोनों का जोड़ा बन जाएगा। तो यहाँ पर इसका दोनों गुणा करेंगे, सात पचे कितना होता है पैंतीस, यानी हमको पैंतीस से अगर हम गुणा कर दें तो ये संख्या पूर्ण वर्ग बन जाएगी। यानी आपका कौन सा विकल्प आ रहा है, तीसरा विकल्प आपका सही है। सवाल नंबर चौथी देखते हैं, कह रहा है वह संख्या बताइए जिसे five nine five four five four nine one six two में घटाने पर एक पूर्ण वर्ग बन जाए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले इसका वर्गमूल निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो का जोड़ा, दो का जोड़ा, दो का जोड़ा, कितनी बार जाएगा, सात सत्ते उनचास, सात बार ले जाइए, सात सात कितना हो गया चौदह, यहाँ पर उनचास, चौदह में नौ गए पाँच, उतार लीजिए फाइव नाइन वन। आप कितनी बार जाएगा, कम से कम चार बार ले जाइए, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, एक सत्रह, चार के नम चार एक पाँच, यहाँ चार जोड़ दीजिए, चार चार आठ एक। अब इसके बाद यहाँ पर घटाइए, ग्यारह में से छः गए पाँच, यहाँ बचा आठ में सात गए, उतार लीजिए सिक्स टू, ठीक है। अब यहाँ पर लगभग एक बार जाएगा, ठीक है, एक बार ले जाइए, कितना हो गया चौदह इक्यासी, दो में से गए एक, यहाँ उधार लिए सोलह में से आठ गए एक, यहाँ चार में से चार गए जीरो जीरो। तो जो शेष फल बचे यही हमको घटा देंगे। अगर इसमें चौवन इक्यानवे बासठ में अगर ये शेष फल घटा देंगे तो ये शेष फल नहीं बचेगा, ये पूर्ण वर्ग बन जाएगी, यानी आपका उत्तर हो जाएगा एट्टी वन। आपका कौन सा विकल्प में आ रहा है, पहला विकल्प आपका सही है। यही शेष फल अगर हम घटा देंगे तो शेष बचेगा ही नहीं, तो ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा, ठीक है। सवाल नंबर हम पांचवी देखते हैं। चलिए सवाल नंबर पाँच देखते हैं। कह रहा है कि रूट वन प्लस एक सौ चौवालीस यानी वन प्लस यक्स बटा एक सौ चौवालीस बराबर तेरह बटे बारह हो तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस तरह सवाल को हम यहाँ पर एक सौ चौवालीस इसमें गुणा करेंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा प्लस यक्स लिखेंगे, पूरे बटा क्या हो जाएगा एक सौ चौवालीस, इसका लासा लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये रूट है, इसको रूट को हम उधर भगा देंगे तो तेरह पे स्क्वायर हो जाएगा और बारह पर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। ये रूट हटेगा तो उधर क्या लग जाएगा स्क्वायर। तो यहाँ पर एक सौ चौवालीस प्लस यक्स लिखेंगे बटे एक सौ चौवालीस बराबर तेरह की स्क्वायर क्या होता है वन सिक्स नाइन, एक सौ उनहत्तर, बारह की स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, ठीक है। अब यहाँ पर एक सौ चौवालीस एक सौ चौवालीस कट गया, यक्स अपने स्थान पर, एक सौ उनहत्तर भी अपने स्थान पर, ये प्लस में उधर जाए किसमें हो जाएगा माइनस में एक सौ चौवालीस, यक्स बराबर क्या हो जाएगा नौ में से चार गए पाँच, छः में से चार गए दो और एक में से गए जीरो, यानी यक्स बराबर पच्चीस आ गया। यही हमारा उत्तर है, ठीक है। इस तरह सवाल मैंने एक बार बता दिया, अभ्यास प्रश्नावली में थी और इस बार रिवीजन आपका हो गया, ठीक है। <clears throat> चलिए सवाल नंबर देखते हैं छठवीं।
कह रहा है आगे की कतार में अधिकाधिक सैनिकों को रखकर ग्यारह हजार पचास सैनिकों को एक वर्गाकार रूप में खड़ा करने पर पच्चीस सैनिक बच जाते हैं, तो आगे की कतार में खड़े सैनिकों की संख्या बताइए। देखिए ग्यारह हजार पचास थे, इसमें जो पच्चीस बच जा रहे हैं उसको घटा दीजिए, क्या हो जाएगा ग्यारह हजार पच्चीस बन जाएगा, ठीक। अब इस ग्यारह हजार पच्चीस का हम वर्गमूल कर देंगे तो यहाँ पर दो का जोड़ा बना, ठीक है, यहाँ पर दो का जोड़ा बना, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो का जोड़ा एक इकन्ना में एक, एक एक दो हो जाएगा, ये कट गया, उतार लीजिए दस, जीरो बार जाएगा जीरो बार, यहाँ पर दस, यहाँ पर पच्चीस उतार लेंगे, ठीक, यहाँ पर जीरो जोड़ेंगे हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर हम पाँच बार ले जाते हैं, ठीक, तो वन जीरो टू फाइव पूरा आएगा, यानी एक सौ पाँच। तो सैनिकों की संख्या क्या होगी, एक सौ पाँच होगी, यानी आपका ऑप्शन नंबर पहला बिल्कुल राइट आंसर है। जो कहा है शेष बच जाता है उसी में घटा दीजिए, इसका वर्गमूल कर देंगे, एक सौ पाँच आएगा, यही हमारा उत्तर होगा, यानी आपका पहला विकल्प सही है। सवाल नंबर सातवीं देखते हैं। कह रहा है दो सौ सत्ताईस पॉइंट दो सौ सत्ताईस पॉइंट सात नौ आठ छः चार नौ का वर्गमूल निकालिए, ठीक है। तो देखिए इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे हम, यहाँ पर जोड़ा बनाएंगे इकाई तरफ से और इसमें दहाई तरफ से जोड़ा बनता है, तो यहाँ पर देखिए कितनी बार जाएगा, एक एक इकन्ना में एक, एक एक दो हो जाएगा, दो में से एक घटाएंगे एक, उतार लीजिए टू सेवन। भाग विधि वर्गमूल अगर आप नहीं पढ़े तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर इसको पढ़ सकते हैं। फाइव बार जाएगा तो पन पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यहाँ पर हम जोड़ेंगे तीस हो जाएगा, सात में पाँच के दो, उसके बाद दो में दो के जीरो, उतार लीजिए और यहाँ पर पॉइंट बढ़ाइए सेवन नाइन सात में उतरेगा, ठीक है। अब यहाँ पर जीरो बार जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए जीरो बार जाएगा तो ये टू सेवन नाइन पूरा हो जाएगा, एट सिक्स उतार लेंगे, यहाँ पर जीरो थ्री जीरो जीरो। अब यहाँ पर कम से कम नाइन नाइन बार ले जाइए तो नौ नौ इक्यासी, नौ जीरो जीरो नौ त्रिक सत्ताईस, ठीक है, बस इतना बहुत है। इसके बाद ये वाला मत करिए, पंद्रह पॉइंट जीरो नौ आ गया, यानी आपका दूसरा विकल्प सही है। दूसरे विकल्प में इतना दिखा रहा है, बस इतना आपको करने की ज़रूरत है, ठीक है। पंद्रह पॉइंट जीरो नौ यही आपका उत्तर होगा। सवाल नंबर आठ देखते हैं। आठ में क्या कहा है, आठवीं सवाल में कहा है कि पाँच बटे बारह का वर्गमूल दशमलव के चार अंकों तक करना है, दशमलव के चार स्थानों तक करना है, ठीक है, चार स्थानों तक। तो दशमलव के चार स्थान तक इसका वर्गमूल कैसे करेंगे हम, देखिए यहाँ पर इसका मतलब रूट है, तो बारह से हम पाँच में भाग देंगे, जीरो बारह तीन छः बारह चौक अड़तालीस, दो बचा बारह एक नम बारह, आठ बचा बारह पंच बारह बहत्तर, बहत्तर, फिर आठ बचा, फिर बारह छंग बहत्तर, अब यही आएगा बार बार। तो यहाँ लिखेंगे zero point four one six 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 फिर सिक्स सिक्स, कितने अंक तक, एक दो तीन चार, जोड़ा बना के। अब इसका हम वर्गमूल निकालेंगे। इसका वर्गमूल आप खुद निकालिए, इसको मैंने बता दिया, इसका उत्तर है zero point six four five four, ठीक है। ये सब मैंने कई बार कराया, इसको एक बार भी पढ़ा चुका है, मतलब मैं पढ़ा दिया हूँ, ठीक, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो इसका वर्गमूल आप जोड़ा बना कर निकालेंगे तो सिक्स यहाँ पर आएगा zero point six four five four, यही आपका उत्तर होगा, यानी आपका दूसरा विकल्प सही है। सवाल नंबर ग्यारह देखते हैं, कह रहा है ग्यारह का दशमलव के तीन स्थानों तक वर्गमूल ज्ञात कीजिए। देखिए ग्यारह का दशमलव के तीन स्थान तक, ग्यारह फिर पॉइंट जीरो जीरो फिर point zero zero point zero zero, इसको मैंने बहुत बार बता चुका हूँ, बहुत बार कि आप कैसे निकालेंगे। तीन त्रिक का नौ ले जाइए, <clears throat> तीन तीन छः हो गया, ग्यारह में से नौ गए दो, पॉइंट लगाइए, डबल जीरो साथ में उतारिए। तो इसी तरह आप पूरा इसको खुद करेंगे। इसका उत्तर जो आएगा मैं लिख दे रहा हूँ three point three one seven, इतना बार जाएगा तो आपका उत्तर आएगा दशमलव के तीन स्थान तक, ठीक है। इसको मैंने बहुत बार करा दिया है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप जाकर देखिए आराम से। <clears throat> ये रिवीजन है और रिवीजन में इंपॉर्टेंट सवाल जो सवाल नहीं कराया था उसको कराया जा रहा है, ठीक है। सवाल नंबर दसवीं देखते हैं, कह रहा है कि पच्चीस रूट पच्चीस, उसके बाद क्या दिया थ्री डबल जीरो नाइन का वर्गमूल क्या होगा। तो इसका वर्गमूल आप निकालेंगे तो इसका वर्गमूल आएगा फाइव जीरो थ्री, यानी पाँच सौ तीन, यही आपका उत्तर हो गया, यानी आपका पहला विकल्प सही है। सवाल नंबर ग्यारह देखते हैं, कह रहा है कि सोलह एक सौ साठ का में कम से कम किस संख्या को घटाया जाए कि शेष एक पूर्ण वर्ग बन जाए। इसका वर्गमूल निकालेंगे, <clears throat> जो शेष फल बचेगा वही घटाया जाएगा। <clears throat> देखिए वर्गमूल कैसे निकलता है, एक इकन्ना में एक, एक में एक जोड़ेंगे दो, ये कट गया, उतार लीजिए सिक्स वन, कितनी बार जाएगा दो बार, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो जोड़ेंगे चौबीस हो गया, ग्यारह में से चार गए सात, पाँच में चार गए, उतार लीजिए छः जीरो, ठीक है। आप कितनी बार जाएगा, पाँच दूनी दस, छः दूनी बारह, सात दूनी चौदह, सात बार ले जाइए, <clears throat> सात सत्ते उनचास, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस, सात दूनी चौदह, तीन सत्रह, दस में नौ गए एक, यहाँ बचा पाँच, पाँच में दो गए तीन, यानी कि इकतीस। आपका किसमें विकल्प में आ रहा है, दूसरे विकल्प में, यानी इकतीस घटा दिया जाए तो ये पूर्ण वर्ग बन जाएगी, यही आपका उत्तर होगा, यानी आपका दूसरा नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। सवाल नंबर बारह देखते हैं, <clears throat> इंपॉर्टेंट सवाल है, कह रहा है रूट चौंसठ बटा रूट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार का मान क्या होगा? देखिए रूट चौंसठ, चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है आठ, और रूट जीरो पॉइंट चार है तो चार का वर्गमूल दो, दो अंक के बाद पॉइंट है तो खत्म। अब यहाँ पर पॉइंट है तो यहाँ पर ऊपर दस से गुणा कर देंगे, पॉइंट हट जाएगा बटा दो, दो इक्यानवे दो, दो चौक आठ, चार से दस में गुणा करेंगे चार दहम्मा चालीस, यही आपका उत्तर होगा। ध्यान दीजिए चौंसठ का वर्गमूल आठ हो गया तो इसका चार का वर्गमूल दो होता है, दो अंक के बाद पॉइंट है तो एक अंक के बाद यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा, दो अंक खत्म हो जाता है वर्गमूल में, ठीक। अब यहाँ पर जीरो पॉइंट दो हो गया तो नीचे पॉइंट है तो ऊपर दस से गुणा कर देंगे, और अगर ऊपर पॉइंट होता नीचे दस से गुणा कर देते तो आठ गुणे दस यहाँ बटा दो, दो चौका आठ, चार दहम्मा चालीस, यही आपका उत्तर है, ठीक है। यानी आपका कौन से विकल्प में आ रहा है, तीसरा विकल्प आपका सही है। सवाल नंबर तेरह देखते हैं। तेरह में क्या कहा है कि रूट जीरो पॉइंट नौ का मान दशमलव के तीन स्थानों तक निकालिए। तो यानी आपको ऐसे ही करना है, नौ पॉइंट जीरो फिर जीरो फिर जीरो, दशमलव के तीन स्थान तक आप खुद करिए। इसको मैंने बताया है, इसका उत्तर आएगा zero point nine four eight, यानी आपका कौन सा विकल्प में आ रहा है, zero point nine four eight, यही आपका उत्तर है, यानी आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट उत्तर होगा, ठीक है। आप इसको खुद निकालिए। सवाल नंबर चौदह, चौदह में क्या कहा है, root ninety eight multiply root seventy two. तो देखिए इसको दोनों को हम एक में रूट कर लेंगे, ninety eight multiply seventy two. अब इसका हम खंड करेंगे या फिर इसको आप गुणा कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम मान लीजिए नाइन्टी एट का खंड करें तो दो चौक आठ, दो नौ अठारह, सात सत्ते उनचास, सात के नम सात, और बहत्तर का हम करें तो क्या आएगा, दो तीन छः, दो का नम दो आठ सोलह, दो नौ अठारह, तीन त्रिक का नौ, तीन का नम तीन। यानी कि देखिए जो खंड आए वही लिख दीजिए आप। कितना है इसका, two multiply seven multiply seven, इसका या two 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 three three. अब वर्गमूल में क्या होता है, दो का जोड़ा बनाता है, इसका जोड़ा इसके साथ बना एक ही निकल गया, फिर इसका जोड़ा इसके साथ बना दो निकल गया, इसका जोड़ा इसके साथ बना इसके साथ निकल गया, इसका जोड़ा इसके साथ बना, सभी का जोड़ा बन गया, बाहर निकल गया। अब इसका हम गुणा करेंगे, दो दूनी चार, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस तिरी कितना होता है चौरासी, यानी ये चौरासी का वर्गमूल है अट्ठानवे गुणे बहत्तर, यानी आपका कौन से विकल्प में आ रहा है, आपका चौथा विकल्प बिल्कुल सही है, ठीक है। और पंद्रहवीं नंबर, नंबर सवाल सेम आपकी पहली जैसी है, वही सवाल ही है, ठीक है, दोबारा दे दिया है। तो यहाँ पर आपकी अभ्यास प्रश्नावली की सारी सवालें समाप्त हो गई। अगला चैप्टर आपको आएगा दशमलव संख्याओं पर पूर्ण संख्याओं पर आधारभूत संक्रियाएं, यानी सातवां चैप्टर आएगा। तो आपको बहुत स्पीड में रिवीजन किया जा रहा है, आपका पेपर जल्द ही आने वाला है, यानी दस अप्रैल को है। आप अच्छे से तैयारी कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी होंगे आपका चैप्टर वाइज आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को हमारे ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।